नमस्कार दोस्तों, vishal k gyan यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाया था इनविटेशन चैट के बारे में। तो दोस्तों उस वीडियो में मैंने बताया था कि इनविटेशन चैट क्या है, और उस वीडियो पे मुझे बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आए कि सर इनविटेशन चैट को कैसे हटाए या डिलीट करें। तो दोस्तों आज का टॉपिक यही होने वाला है कि इनविटेशन चैट को आप कैसे डिलीट कर सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक ज़रूर देखना होगा, एक भी स्टेप आपको मिस नहीं करना होगा ताकि आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा टाइम न लेते वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे ही आपकी कमेंट्स आए तो इस टॉपिक के ऊपर मैंने विचार किया, फिर उसके बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए, ठीक है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Instagram में डिलीट करने का अभी तक ऐसा कोई भी ऑप्शन आया नहीं है, बट हाँ मैं आपको एक्सटर्नली बताऊंगा कि इसको आपको कैसे डिलीट करना है, ठीक है। तो दोस्तों अभी मैं आपको पहला स्टेप बताता हूँ कि आपको क्या करना है। सपोज आप आपके फ्रेंड्स को मैसेज करने के लिए जाते हो और मैसेज सेंड नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना है, आपके फ्रेंड को है ना अनफॉलो करना है। अनफॉलो करने के बाद आपको थोड़ी देर बाद दोबारा उसको फॉलो करना है, इससे आपका ये प्रॉब्लम हट जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों अभी मैं आपको सेकंड स्टेप बताता हूँ कि आपको क्या करना है। तो आपको क्या करना है, आपके मोबाइल की सेटिंग में जाना है और वहाँ पर जाने के बाद आपको है ना एप्लीकेशन मैनेजर में जाना है, ठीक है। वहाँ पर जाने के बाद आपको है ना Instagram एप्लीकेशन को सर्च करना है। सर्च करने के बाद वहाँ पर है ना clear cache and clear data आपको करना है। बट उससे पहले आपको क्या करना है, आपका जो Instagram का पासवर्ड रहेगा या आईडी रहेगा वो आपको कहीं पर भी लिख के लेना है, ठीक है। उसके बाद ही आपको ये क्लियर डाटा करना है, ठीक है। नहीं तो आपका पासवर्ड भूल गए तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों अभी मैं आपको थर्ड स्टेप बताता हूँ कि आपको क्या करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ना मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में जाना है और वहाँ पर जाने के बाद आपको Instagram टाइप करना है और Instagram टाइप करने के बाद वहाँ पर आपका Instagram आईडी लॉगिन करना है, ठीक है। लॉगिन करने के बाद आपको है ना क्या करना है, आपको है ना चैट सेक्शन में जाना है। चैट सेक्शन में जाने के बाद वहाँ पर आप एक बार है ना मैसेज करके देख सकते हो कि वहाँ पर मल्टीपल मैसेज जा रहा है या नहीं, आप चेक कर सकते हो, ठीक है। दोस्तों अभी मैंने आपको तीन स्टेप बताया, उनमें से कोई भी ट्रिक आपका वर्क नहीं कर रहा है तो आपको अभी मैं चौथा स्टेप बताने वाला हूँ। तो उसमें आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको Instagram सर्च करना है। Instagram सर्च करने के बाद वहाँ पर आपको बीटा का एक ऑप्शन दिखेगा, वो ज्वाइन रहेगा तो उसको आपको क्या करना है, डिसेबल करना है, ठीक है। इससे आपको क्या होगा कि जो लेटेस्ट अपडेट आते हैं Instagram में वो आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो दोस्तों अभी मैं आपको पांचवा स्टेप बताता हूँ कि आपको क्या करना है। तो आपके घर में दूसरा कोई भी डिवाइस रहेगा उसमें है ना आपका Instagram अकाउंट को लॉगिन करना है और वहाँ पर चेक करना है कि वो ऑप्शन हटाए या नहीं, ठीक है। तो ये हमारा पांचवा स्टेप था। अभी आपको मैं लास्ट स्टेप बताता हूँ जिससे आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको जो भी प्रॉब्लम आ रहा है उसका स्क्रीनशॉट लेके रखना है। उसके बाद आपको क्या करना है, Instagram में जाना है। Instagram में जाने के बाद Instagram की सेटिंग को ओपन करना है। ओपन करने के बाद वहाँ पर आपको हेल्प का एक ऑप्शन दिखेगा, वहाँ पर क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद वहाँ पर आपको रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम का एक और ऑप्शन दिखेगा, वहाँ पर टैप करना है। टैप करने के बाद आपको जो भी प्रॉब्लम आ रहा है वो यहाँ पर आपको टाइप करना है। फिर आपने जो स्क्रीनशॉट निकाला है वो आपको वहाँ पर अटैच करना है और सबमिट करना है। इससे Instagram आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा। तो दोस्तों यही थी आज की इन्फॉर्मेशन। तो I hope दोस्तों ये जो वीडियो मैंने बनाया आपको हेल्पफुल लगा होगा। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल पे सेट कीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ की ऑल नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you so much.